हेलो फ्रेंड्स, मैं परी एक बार फिर हाजिर हूँ आप सभी के सामने एक नए वीडियो और एक नई जानकारी के साथ। फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी को हरछठ व्रत की जानकारी देने वाली हूँ। यह व्रत क्यों किया जाता है, किसकी लंबी उम्र के लिए किया जाता है और किस विधि से किया जाता है। यदि आप चाहते हैं कि आपके व्रत में किसी भी तरह की कोई चूक व गड़बड़ी ना हो और आपकी पूजा सफल हो तो इस वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए जानते हैं कि halshashti vrat क्या है और क्यों किया जाता है। भाद्र मास के कृष्ण पक्ष षष्ठी को हरछठ व्रत मनाया जाता है। इस व्रत को हलषष्ठी, हलछठ, हरछठ व्रत, चंदन छठ, तिन छठी, तिन्नी छठ, ललही छठ, कमर छठ या खमर छठ भी कहा जाता है। यह व्रत स्त्रियां अपने संतान की दीर्घायु के लिए करती हैं। इस दिन हलषष्ठी माता की पूजा की जाती है। भाद्र मास के कृष्ण पक्ष षष्ठी को भगवान कृष्ण जी के बड़े भाई बलराम जी का जन्म हुआ था। यह व्रत बलराम जी के जन्म के उपलक्ष्य में भी मनाया जाता है। बलराम जी का मुख्य शस्त्र हल है, इसलिए इस व्रत को halshashti vrat कहते हैं। इस व्रत में हल से जुते हुए अनाज व सब्जियों का सेवन नहीं किया जाता है, इसलिए महिलाएं इस दिन तालाब में उगे पसही, तिन्नी का चावल, पचहर के चावल खाकर व्रत रखती हैं। भाद्र कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि को हलषष्ठी या हरछठ व्रत और पूजन किया जाता है। यह व्रत वही स्त्रियां करती हैं जिनको पुत्र होता है। जिनको केवल पुत्री होती है वह यह व्रत नहीं करती। यह व्रत पुत्र के दीर्घायु के लिए किया जाता है। इस व्रत में महुआ के दातून से दांत साफ किया जाता है। शाम के समय पूजा के लिए मालिन हरछठ बनाकर लाती है। हरछठ में झरबेरी, कास और पलास तीनों की एक एक डालियां एक साथ बंधी होती हैं। जमीन को लीप कर वहां पर चौक बनाया जाता है और उसके बाद हरछठ को वहीं पर लगा देते हैं। पूर्वी उत्तर प्रदेश में स्त्रियां पूजन के समय कुश के पेड़ में गांठ बांधती हैं। इसके लिए स्त्रियां कुश लगे हुए स्थान पर जाती हैं अथवा घर में ही किसी स्थानीय गमले में कुश लगाकर गांठ बांधती हैं। इस व्रत पूजन में हर सामग्री में छह की संख्या का अधिक महत्व है, जैसे भाद्र मास के कृष्ण पक्ष का छठवां दिन, छह प्रकार की भाजी, छह प्रकार का अन्न वाला प्रसाद तथा छह प्रकार की कहानी। बहनों, आइए अब जानते हैं कि इस व्रत में पूजा किस तरह की जाती है। प्रातःकाल उठ जाएं, नित्य कर्म करें, महुआ का दातून करें, उसके बाद स्नान कर लें, तत्पश्चात स्वच्छ वस्त्र धारण कर गोबर लाएं।
पूजन स्थान पर झरबेरी, तास तथा पलास की एक एक शाखा बांधकर बनाई गई हरछठ को गाड़ दें, तत्पश्चात इसकी पूजा करें। पूजा में सतनाजा यानी कि चना, जौ, गेहूं, धान, अरहर, मक्का तथा मूंग चढ़ाने के बाद धूल, कजरियाँ, होली की राख, होली पर भुने हुए चने के होरा तथा जौ की बालें चढ़ाएं। हरछठ के समीप ही कोई आभूषण तथा हल्दी से रंगा कपड़ा भी रखें। पूजन करने के बाद भैंस के दूध से बने मक्खन द्वारा हवन करें। उसके बाद इस व्रत की कथा आप खुद कहें अथवा सुनें। बहनों, आइए जानते हैं कि पूजन में क्या-क्या सामग्री लगती है। हलषष्ठी या हरछठ व्रत में पूजन सामग्री है सतनजा यानी कि गेहूं, चना, ज्वार, अरहर, धान, मूंग, मक्का, भैंस का दूध, घी, दही, मक्खन, सिंदूर, जनेऊ, धूप, मिट्टी का दीपक, लाल चंदन, अक्षत, नैवेद्य, भुना हुआ महुआ, धान का लावा, भुना हुआ चना, हरछठ, झरबेरी, कुश और पलास की डालियाँ, महुआ का पत्ता, कुश दातून के लिए महुआ की डाल, तालाब में उगा हुआ चावल, जितने पुत्र हो उतने मिट्टी के बर्तन, नया कपड़ा और वह पूजन सामग्री जो आप घरेलू परंपरा के अनुसार घर में प्रयोग करती हैं। पूजन के बाद बच्चों को प्रसाद के रूप में भुना हुआ चना, धान का लावा, भुना हुआ गेहूं, अरहर मिलाकर बांट दें। उसके बाद भोजन कर लें। बहनों, इस व्रत में पूजा के बाद छह कथा सुनते हैं। तो आइए इस व्रत को रखने की एक बहुत ही प्रचलित कथा मैं आप सभी को सुनाती हूँ। प्राचीन काल में एक ग्वालिन थी, उसका प्रसव काल अत्यंत निकट था। एक ओर वह प्रसव से व्याकुल थी तो दूसरी ओर उसका मन गौरस, दूध दही बेचने में लगा हुआ था। उसने सोचा कि यदि प्रसव हो गया तो गौरस यूं ही पड़ा रह जाएगा। यह सोचकर उसने दूध दही के घड़े सिर पर रखे और बेचने के लिए चल दी, किंतु कुछ दूर पहुंचने पर उसे असहनीय पीड़ा हुई। वह एक झरबेरी की ओट में चली गई और वहां उसने एक बच्चे को जन्म दिया। वह बच्चे को वहीं छोड़कर पास के गांव में दूध दही बेचने चली गई। संयोग से उस दिन हलषष्ठी थी। गाय भैंस के मिश्रित दूध को केवल भैंस का दूध बताकर उसने सीधे साधे गांव वालों में बेच दिया। उधर जिस झरबेरी के नीचे उसने बच्चे को छोड़ा था, उसके समीप ही खेत में एक किसान हल जोत रहा था। अचानक उसके बैल भड़क उठे और हल का फल शरीर में घुसने से वह बालक मर गया। इस घटना से किसान बहुत दुखी हुआ, फिर भी उसने हिम्मत और धैर्य से काम लिया। उसने झरबेरी के कांटों से ही बच्चे के चिरे हुए पेट में टाँके लगाए और उसे वहीं छोड़कर चला गया।
कुछ देर बाद जब ग्वालिन दूध बेचकर वहां पहुंची तो बच्चे की ऐसी दशा देखकर उसे समझते देर नहीं लगी कि यह सब उसके पाप की ही सज़ा है। वह सोचने लगी कि यदि मैंने झूठ बोलकर गाय का दूध ना बेचा होता और गांव की स्त्रियों का धर्म भ्रष्ट ना किया होता तो मेरे बच्चे की यह दशा ना होती। अतः मुझे लौटकर सब बातें गांव वालों को बताकर प्रायश्चित करना चाहिए। ऐसा निश्चय कर वह उस गांव में पहुंची जहां उसने दूध दही बेचा था। वह गली गली घूमकर अपनी करतूत और उसके फलस्वरूप मिले दंड का बखान करने लगी। तब स्त्रियों ने धर्म रक्षार्थ और उस पर रहम खाकर उसे क्षमा कर दिया और आशीर्वाद दिया। बहुत सारी स्त्रियों द्वारा आशीर्वाद लेकर जब वह पुनः झरबेरी के नीचे पहुंची तो यह देखकर आश्चर्यचकित रह गई कि वहां उसका पुत्र जीवित अवस्था में पड़ा है। तभी उसने स्वार्थ के लिए झूठ बोलने को ब्रह्म हत्या के समान समझा और कभी झूठ ना बोलने का प्रण लिया। बहनों, देखा आपने, यदि आप इस व्रत को रखते हैं तो पूरे विधि विधान से व्रत को पूरा करें और सिर्फ व्रत के दिन ही नहीं बल्कि अपने जीवन में कभी भी अपने स्वार्थ के लिए झूठ और छल का प्रयोग ना करें। इन्हीं अच्छे विचारों के साथ मैं आप सभी से विदा लेती हूँ। यदि आपको मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मैं आपको इसी तरह की हर जानकारियों से अवगत कराती रहूँ। मेरे इस चैनल में आपको अपनी तकलीफ़ या बीमारी को कंट्रोल करने के बहुत ही आसान व घरेलू उपाय मिलेंगे। हमारे देश में होने वाले त्योहारों से संबंधित व्रत व उनकी पूजन विधि की जानकारी मिलेगी। साथ ही आप सभी के खुश रहने व हंसने के लिए कुछ फन और मस्ती भरे वीडियो भी मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, इसी तरह की कुछ नई जानकारियों के साथ मिलेंगे हम एक नए वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।